Hey guys, welcome back. आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी Home BEAUTY MAINTENANCE ROUTINE जो बहुत ज़्यादा सिंपल है, बजट फ्रेंडली है और आप सब लोग इसको इजीली फॉलो करके अपने ब्यूटी को मेंटेन कर सकते हो। मैं शुरू कर रही हूँ अपने Hair से। आप सबको मैंने पूछा था कि मुझे Hair ट्रिम कराना चाहिए कि नहीं, आप सबने बोला था थोड़ा सा ट्रिम करवा लो, तो मैं आ गई हूँ ट्रिम करवाने के लिए। एक्चुअली मेरा Hair we cut में था, जिसके लिए थोड़ा सा लॉन्ग Hair हुआ है तो ऊपर नीचे हो रहा था, जो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। मेरा Hair ऑल टाइम ओपन रहता है, तो मैं चाहती हूँ कि मेरा Hair हेल्दी दिखे, साथ ही साथ में ग्रूम दिखे। ग्रूम दिखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और मेरे लिए तो बहुत ही होता है, क्योंकि मेरा Hair ही मेरा पूरा Face को, मेरा ओवरऑल लुक को ज़्यादा इन्हेंस करता है, ज़्यादा पॉपअप करता है। सो, मैं अपने Hair को हमेशा चाहती हूँ कि नीचे का जो लेंथ है वो एक बराबर रहे, ऊपर नीचे ना हो। तो मैंने करवा लिया है, अब थोड़ा बेटर लग रहा है और अच्छा भी लग रहा है। आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके बताना। अब मैं करूँगी अपना Hair का ट्रीटमेंट। हाइबिस्कस एंड मेथी पाउडर का पेस्ट लगाऊंगी। इसको बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है, पानी में इसको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। इसमें दही ऐड मत करना अगर आपका ऑयली स्कैल्प अभी हो रहा है तो। मैं अपने स्कैल्प में डायरेक्ट इसको लगाऊंगी स्कैल्प के लिए, इसलिए मैं दही को यहाँ पे मैं इग्नोर कर रही हूँ। इससे लगाने से आपका स्कैल्प में जो इचीनेस होता है, डैंड्रफ होता है, स्कैल्प में जो छोटे-छोटे पिंपल्स हो जाते हैं, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। आपका Hair का ग्रोथ अच्छा होगा। आपका Hair पे जितने इचीनेस और डैंड्रफ का जो प्रॉब्लम हो ना, धीरे-धीरे एकदम से ख़त्म हो जाएगा। Hair में अच्छा सा टेक्सचर आएगा, शाइनिंग करेगा। सबसे अच्छी बात है Hair को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है, सिल्की और स्मूथ करता है। अभी विंटर आने वाला है, स्कैल्प ड्राई होगा, सीजन चेंज हो रहा है तो डैंड्रफ होगा, जिसके वजह से Hair फॉल भी होगा, उसके वजह से पिंपल्स भी हो सकते हैं स्किन में। इसलिए मैं अभी से ट्रीटमेंट कर रही हूँ ताकि Hair मेरा हेल्दी रहे। इसको मंथ में एक बार लगाना है, लगा के मैं एक घंटा छोड़ देती हूँ और उसके बीच में भी और भी सारे चीज़ों में कर लेती हूँ। एक्सटर्नल केयर के साथ साथ इंटरनल केयर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि हमें अंदर से इंटरनली स्किन और Hair दोनों को बेनिफिट हो। आपको अगर कोलेजन को बूस्ट करना है ना तो पपाया को अपने डाइट पे ऐड करो एंड विटामिन सी चाहिए तो कीवी के ऐड करो ताकि आपकी स्किन ब्राइट रहे और हेल्दी रहे।
नेक्स्ट है पेडिक्योर। हमेशा Face एंड Body का तो केयर करते हैं पर पाँव को हमेशा इग्नोर कर देते हैं, जबकि उतना ही अटेंशन की ज़रूरत पाँव को भी है। हमेशा कोशिश करें कि अपने स्किन के साथ साथ पाँव को भी टेक केयर कर सके। सैलून वाला फील लेने के लिए मैं यहाँ पे रोज़ पेटल ऐड कर रही हूँ, पर ये मैं अपना शौक के लिए कर रही हूँ। आप लोग टोटली इसको स्किप कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। पेडिक्योर मैं बहुत ही सिंपल तरीके से करती हूँ, कोई तामझाम नहीं। गर्म पानी में मैं थोड़ा सा यहाँ पे सावर जेल ऐड करती हूँ, बट सॉल्ट ऐड किया है, लेमन ऐड करती हूँ, पर आज मैंने स्किप किया है क्योंकि मेरे स्किन में थोड़ा सा इन्फेक्शन चल रहा है। पाँव को मैं 10 मिनट तक या फिर 5-7 मिनट तक डुबो के रखती हूँ, उसके बाद अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, दैट्स इट. और जो ब्रश है घर पे हम लोगों का नॉर्मली जो ब्रश हम लोग यूज़ नहीं करते वो भी यूज़ कर सकते हो अगर आप ख़रीदना नहीं चाहते हो तो। जब भी आप स्कूल जाते हो, कॉलेज जाते हो, उस टाइम बहुत ज़्यादा टैन होता है, जिसके कारण पैर बहुत ज़्यादा ब्लैक लगता है, पिगमेंट लगता है एंड धीरे धीरे और ज़्यादा पिगमेंट हो जाता है। तो अगर आप अच्छे से टेक केयर करोगे तो धीरे धीरे जो भी टैन है वो भी रिमूव हो जाता है। और एक चीज़ कर सकते हो, मंथ में एक बार केमिकल पील कर सकते हो। मुझे नीड नहीं है इसलिए मैंने नहीं किया। कॉफ़ी स्क्रबर बेस्ट है, आप घर पे बना लो, कॉफ़ी ले लो, कोकोनट ऑयल ले लो एंड थोड़ा सा शुगर ले लो, तीनों को मिक्स करके एक अच्छा सा स्क्रबर बन गया। अच्छे से पाँव में उसको मसाज करो जेंटल तरीके से, ताकि जो भी डेड सेल है अच्छे से रिमूव हो जाए। सबसे अच्छी बात है कॉफ़ी स्क्रबर में ना इंस्टेंट टैन रिमूव होता है, आपको फ़र्क दिखता है। और सबसे अच्छी और एक बात है, बजट फ्रेंडली भी है। तो स्कूल गोइंग गर्ल, हॉस्टल में जो लोग रहते हैं या फिर कॉलेज में जो लोग जाते हैं आराम से यूज़ कर सकते हो। फिर अच्छे से अपने पाँव को फिर से क्लीन कर लेना है। बाथ सॉल्ट मैंने फर्स्ट टाइम यूज़ किया था आज और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि पाँव ना बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील हो रहा था। तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हो। और मैं यूज़ करूँगी मेरा पिंक वाला न्यू नेल कटर जो मैं मिनिसो से लेके आई थी। बहुत ही क्यूट है ना। हमेशा कोशिश करना कि आपका जो Nails है वो शेप में रहे, क्लीन रहे, ताकि छोटू सा अगर Nails हो तो हमेशा क्लीन रहे एंड अगर लॉन्ग है तो उसको भी अच्छे से मेंटेन करके रखना, क्योंकि जब भी हम लोग बात करते हैं तब हमारे हैंड बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो हमेशा वो प्रेजेंटेबल दिखना चाहिए। ये एक कैलेस रिमूवर है पाँव के लिए जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। पाँव में जितना भी डेड सेल रहता है उसको रिमूव कर देता है और ये मेरा एक ऑन टाइम इन्वेस्टमेंट है। ब्यूटी को मेंटेन करने के लिए, खूबसूरत दिखने के लिए या फिर ओकेशनली हम लोग पार्लर जाते हैं, सैलून जाते हैं, जो कि ठीक है कभी-कभी जा सकते हो, पर ब्यूटी को हर मंथ मेंटेन करने के लिए कुछ ऐसा टूल में अगर इन्वेस्ट करेंगे तो घर पे इजीली हम लोग कर सकते हैं। और इसको यूज़ करना भी बहुत ज़्यादा सिंपल है।
और मुझे गुदगुदी बहुत ज़्यादा होती है तो यहाँ पे मैं इसलिए हंस रही थी। और देखो कितना ज़्यादा डेड सेल निकला है। इसको अगर बहुत ज़्यादा आपका जो पैर है क्रैक है ना, तो इसको हर हफ्ते में पहले करो, उसके बाद पंद्रह दिन में एक दिन करो या फिर मंथ में, जैसा नीड होगा। और ये बहुत अच्छा एक इन्वेस्टमेंट मेरा अभी तक का रहा है। इसको यूज़ करने के बाद कोई भी थिक मॉइस्चराइजर लगा लेना, पर मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी बोरोलिन, बोरो प्लस या फिर आप वैसलीन लगा लो, ये तीनों बहुत अच्छा होता है, विंटर के लिए तो बेस्ट है। नेक्स्ट है बॉडी saving, जो मैं हर हफ्ता फॉलो करती हूँ। एंड कभी-कभी अगर वक्त मिलता है तो मैं वैक्सीन का जो स्ट्रिप है उसको भी यूज़ कर लेती हूँ। मैं हर हफ्ते इसलिए करती हूँ क्योंकि मैं वेस्टर्न ड्रेस पहनती हूँ तो मेरा बॉडी हमेशा क्लीन रहे, हाइजीनिक रहे, मेंटेन रहे, इसलिए मैं इसको फॉलो करती हूँ। एंड जब भी मैं शावर लेती हूँ तभी मैं saving कर लेती हूँ। अच्छे से बॉडी को थोड़ा सा गीला कर लिया, उसके बाद आपके पास अगर saving कोई जेल भी नहीं होगा तो जो शावर जेल है उसी से भी आप कर सकते हो, स्मूथली हो जाता है। एंड मेरा बॉडी में बहुत ज़्यादा Hair नहीं रहता है तो मुझे बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, क्योंकि हर हफ्ता ही करती हूँ तो थोड़ा-थोड़ा ही Hair जो भी रहता है वो अच्छे से रिमूव भी हो जाता है। जब भी आप रेजर यूज़ करोगे अच्छा ब्रांड का यूज़ करना, ताकि आपका स्किन के लिए वो अच्छा हो, क्योंकि जो सस्ता वाला जो रेजर होता है उसका ब्लेड से आपका स्किन डैमेज हो सकता है। तो अच्छा रेजर से यूज़ करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि रेजर यूज़ कर रहे हो तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा Hair आएगा, ऐसा कुछ नहीं, आपका जैसा ग्रोथ है वैसे ही आपका Hair आता है। Hair में जो मैंने मास्क लगाया था उसको मैं अभी क्लीन कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे से क्लीन भी हो जाता है, क्योंकि कंसिस्टेंसी जो है पाउडर का बहुत अच्छा रहता है। जो भी आप कंपनी का शैम्पू यूज़ करोगे हमेशा सल्फेट फ्री, पैराबेन फ्री आप यूज़ करना, और आपका Hair का जैसा टाइप है उसके हिसाब से ही शैम्पू को आप ऐड करना अपने रूटीन पे, ताकि आपका Hair हेल्दी रहे, अच्छा रहे, फ्रीजी ना रहे। एंड कंडीशनर ज़रूर अप्लाई करना, पर लेंथ पे, स्कैल्प पे नहीं, नहीं तो आपको डैंड्रफ भी होगा और आपका Hair फॉल भी होगा। डव का बॉडी स्क्रबर मुझे पसंद है और होम रेमेडीज़ में मुझे कॉफ़ी, थोड़ा सा कोकोनट ऑयल और थोड़ा सा शुगर मिक्स करके एक अच्छा सा स्क्रबर बन जाता है जो डेड सेल भी रिमूव कर देता है और पॉकेट फ्रेंडली भी है, तो आप लोग यूज़ कर सकते हो अपने शावर रूटीन में। आफ्टर शावर मैं अपना Hair को ब्लो ड्राई करूँगी डाइसन से। मेरा Hair अच्छे से ब्लो ड्राई भी हो जाता है, Hair में कोई डैमेज भी नहीं होता है।
एंड सैलून के जैसा फिनिश आता है, मैनेजेबल भी दिखता है। एंड यहाँ पे बहुत सारा टूल भी है जो इसको यूज़ करके मैं अपना Hair को स्टाइल भी कर सकती हूँ। जब शुरू में ही लॉन्च हुआ था तभी मैंने नायका से परचेस किया था। पचास हज़ार बिग इन्वेस्टमेंट था, पर कभी भी मुझे रिग्रेट फील नहीं हुआ बिकॉज़ Hair के लिए तो डाइसन सच में बेस्ट फ्रेंड है। कभी भी सैलून जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे ही आप सारी चीज़ें कर सकते हो। एंड Hair को लेंथ कट करने के बाद मेरा Hair सच में बहुत अच्छा ग्रूम लग रहा है। And thank you so much मेरी सारे सिस्टर को जिन्होंने मुझे कमेंट करके बोला कि हाँ Samrin कर लो। नेक्स्ट है नोज क्लीन अप, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है हमारे beauty routine पे। और नोज़ को क्लीन करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ नोज़ स्ट्रिप। ये मैं मिनिसो से लेके आई थी। चारकोल वाला बेस्ट होता है अभी तक का जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है। एंड मिनीसो का जो नोज स्ट्रिप है वो भी अच्छा है। और एक ब्रांड का मैं यूज़ करती हूँ पर उसका नाम अभी नहीं पता है, बाद में आप लोगों के साथ SHARE करूँगी। थोड़ा सा नोज़ को गीला कर लेना है पानी से, नॉर्मल पानी से। उसके बाद जो भी नोज स्ट्रिप है अच्छे से उसको सेट करना है। किसी किसी का बहुत ज़्यादा हार्ड वाइट हेड्स होता है, ब्लैक हेड्स होता है जो कि रिमूव नहीं होता है, स्किन में एकदम चिपक जाता है। तो पहले स्टीम ले लो, उसके बाद नोज स्ट्रिप यूज़ करो, उससे बहुत हेल्प मिलेगा, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। एंड शुरू शुरू में आप हफ्ते में एक बार करो, उसके बाद मंथ में एक बार या फिर आप पंद्रह दिन में एक बार कर सकते हो। एंड इसी के साथ साथ मैं अपना Face को भी अच्छे से saving कर लूँगी। वैसे तो मैं हफ्ते में एक बार करके कर लेती हूँ, अपर लिप में मेरा थोड़ा Hair आ जाता है, या फिर मैं पंद्रह दिन में फुल Face करती हूँ या फिर मंथ में कभी-कभी फुल Face कर लेती हूँ। आफ्टर saving Body को हाइड्रेट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो यहाँ पे मैं थिक बॉडी लोशन लगा रही हूँ। किसी किसी का बहुत एक्सट्रीम ड्राई स्किन होता है तो आप एक काम करना, बॉडी लोशन के साथ कोई भी ऑयल जो Face सीरम आता है उसको भी यूज़ कर सकते हो, या फिर कोकोनट आलमंड ऑयल को भी थोड़ा सा मिक्स करके आप यूज़ कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छे से आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाता है। जितना भी मेरा ब्लैक हेड वाइट हेड्स था नोज़ पे वो निकल गया है, पर सेवेंटी परसेंट पूरा एकदम क्लीन नहीं होता है, थोड़ा बहुत रह जाता है, पर आप लोग देख पा रहे हो कितना अच्छे से क्लीन हुआ है। एंड जो भी थोड़ा बहुत रहता है वो मैं अच्छे से ब्लैक हेड्स रिमूवर जो टूल आता है उसी से मैं निकालती हूँ। वैसे मैं यूज़ कर रही हूँ मिनीसो का, बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि उसमें ना बहुत सही से ना निकलता है, ये मुझे लगता है। बाकी ब्रांड का मैंने यूज़ नहीं किया है तो मुझे नहीं पता है। एंड थोड़ा सा पेनफुल भी है तो थोड़ा सा धीरे धीरे करेंगे तो अच्छे से रिमूव हो जाएगा। वैसे कितना अच्छा लगता है ना, सेटिस्फेक्शन लगता है जब निकल जाता है। अब मैं यूज़ करूँगी फॉक्सटेल का वायरल पर्पल Face मास्क। इसका कलर के वजह से मैंने इसको लिया है।
एंड मैंने सुना है कि ये स्किन को ड्राई नहीं करता है, 10 से 15 मिनट लगा के रखना होता है और इसका स्मेल भी बहुत ही अच्छा होता है और स्किन को हाइड्रेट भी करता है। तो लेट्स सी इसका रिजल्ट क्या होता है, आप लोगों के साथ SHARE करती हूँ। 15 मिनट के बाद मैं इस Face मास्क को क्लीन कर रही हूँ एंड ये सच में स्किन को ड्राई नहीं किया है, हाइड्रेट फील हो रहा है। एंड जितना हाइप सुने थे इसके बारे में, सच में उतना ज़्यादा तो नहीं है पर 70% वर्क किया है और स्किन काफ़ी मेरा फ्रेश फील भी हो रहा है, सॉफ्ट भी लग रहा है, तो इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद मैंने टोनर अप्लाई किया है एंड नॉर्मल सीरम मॉइस्चराइजर लगा सकते हो, सनस्क्रीन लगा सकते हो, क्योंकि जो सीटीएम रूटीन है वो टू टाइम हमें फॉलो करना चाहिए। ऐसा नहीं कि मंथ में एक बार करें या फिर आप हफ्ते में एक बार करो। मैं अपने स्किन को हेल्दी रखने के लिए कंसिस्टेंसी के साथ अपने ब्यूटी रूटीन को फॉलो करती हूँ। कुछ रूटीन ऐसा है कि मैं मंथ में फॉलो करती हूँ, कुछ चीज़ें हैं कि मैं वीक में फॉलो करती हूँ, पर मैं स्किप कभी भी नहीं करती हूँ क्योंकि रातों रात कुछ भी चमत्कार तो नहीं होगा। अगर जब तक केयर नहीं करेंगे तब तक स्किन अच्छा भी नहीं होगा। एंड पॉल्यूशन इतना ज़्यादा है, कितना ज़्यादा केमिकल्स है, जितना हो सके कम प्रोडक्ट यूज़ करो, केमिकल फ्री यूज़ करो एंड क्वांटिटी में मत जाओ, क्वालिटी में जाओ जो आपके स्किन के लिए अच्छा हो। अपने आप का बेस्ट वर्जन देखना चाहते हो तो आप जब भी मिरर देखो अपने आप को रिस्पेक्ट करो और आप जैसे हो उसको एक्सेप्ट पहले करो। आप खुद को पहले एक्सेप्ट करो, खुद का Self love में थोड़ा सा केयर करो एंड खुद को दूसरों के साथ कंपेयर मत करो। कौन कैसा दिखता है, मेरे से बेटर दिखता है, मेरे से ज़्यादा है, ये सब में मत जाओ। वो आपको एक नेगेटिविटी के तरफ लेके जाता है। अपने आप पे वर्क करो, अपने स्किन पे ध्यान दो, अपने मेंटल हेल्थ पे ध्यान दो, ताकि आप अपने आप को और निखार सको, बेस्ट दिखा सको। एंड जब भी आप मिरर में देखो आप अपने लिए मुस्कुराओ और अपने लिए खुश हो कि ये तो मैं हूँ। ब्यूटी रूटीन को मेंटेन करने के लिए एक्सपेंसिव प्रोडक्ट के नहीं, आपका डिसिप्लिन होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अपने आप से प्यार करना, अपने बारे में सोचना और अपने लिए थोड़ा सा वक्त निकाल के एक्स्ट्रा केयर करना, क्योंकि आप अगर अच्छा दिखोगे, कॉन्फिडेंस रहोगे एंड बाकी सारी चीज़ों पे भी आप फोकस करोगे। एंड मेरी ये सिंपल सी BEAUTY MAINTENANCE ROUTINE आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर फीडबैक देना। एंड आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE करना, दोस्तों के साथ भी SHARE कर देना। एंड जो लोग न्यू हो मेरे चैनल पे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Bye, love you all.